ओम नमस्षिवा जै महाकाल जिन लोगों को थाइराइट की विमारी है यदि वो लोग सिवलिंग पर एक चीज़ समार प्रित कर दें तो थाइराइट जैसी विमारी से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं तो जिन लोग को थाइराइट की विमारी है उनको करना ये है कि सिवलिंग पर जहां भागवान सिव की छोटी लड़की का अस्थान यानि कि असुक सुंदरी का अस्थान सिवलिंग पर जहां है वहाँ पर सहर से ओम बना दीजिए वो भी केवस सहर से बनाना किसी ओसामगरी स उसके बाद भागवान संकर के उपर जल जड़ा दीजिए और नीचे जहां पर सिवलिंग की जलाधारी से नीचे जल गिरता है वहां पर किसी पात्र को लगा कर सिवलिंग पर जो जल से अवशिक किया है वो जल और जो असोक सुंदरी के इस्थान पर सहसे ओम बना था उसको और जब अवशेक किया हुआ जल और सहळ से बना ओम अपने किसी पात में ले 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 तो घर आकर जब केवल दुआ-दसी तित पड़े उस दिन दो पहर के थीक 12 बजे उस पानी में मिले सहळ को थोड़ा सा पी लिजिए उसके बाद जब जब 12 तित पड़े उसी दिन दोपहर के 12 बजे फिर से वो बचा हुआ जल पी लीजिए ऐसा आप 2 या 3 12 तित ये जल पीएंगे आपकी थाइराइड की विमाली हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी जिन्दिगी में कवे विया आपको थाइराइड नहीं होगी केवल असुक सुन्देजी की जगह पर ओ मंकित का देने मासी चमतकार हो जाता है मात्र भगवान शुका इसमर कर लेने से ही चमतकार हो जाता है आपको और कहीं विजाने की जरोत ही नहीं पड़ेगी भूलेना आपकी थायरेट जैसी विमारी को हमेशा हमेशा के लिए समावद कर देंगे धन्यवाद